हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो नीचे में लाल बटन दिख रहा होगा, सबसे पहले उसको दबाकर subscribe कर दें ताकि ऐसे ही वीडियो आपको हमेशा मिलता रहे। तो बिना कुछ देरी का वीडियो करते हैं शुरुआत। आपको जानकर हैरान हो जाती होगी क्योंकि मैं वीडियो का टाइटल ही रखा हूँ कि kuchh bada karne ke liye ganv se nikalna बहुत ज़रूरी होता है, या गांव से नहीं निकल सकते हैं, कुछ एक ऐसा स्थान ग्रहण कर लीजिए जहाँ पर आपको शांति फील हो, जहाँ पर आपका डिस्ट्रैक्शन जीरो हो। मतलब डिस्ट्रैक्शन जीरो तो हो नहीं सकता, लेकिन मान लेते हैं एज्यूम दैट ओके जीरो। तो हम इसलिए क्यों कहते हैं कि गांव से दूर रहकर आप पढ़ाई के प्रति या जो भी आपका लक्ष्य है उसके पीछे आपको भागना क्यों ज़रूरी है। तो गांव, गांव में सबसे पहली बात साधन, रिसोर्सेज बहुत कम होते हैं, क्योंकि आप जानते ही हैं एग्ज़ाम का जो trending या जो भी चीज़ आपका लक्ष्य है उसका trending हमेशा अपडेट होते रहता है, तो उस trending के अकॉर्डिंग आपको चलना है। तो गांव में सबसे बड़ी बात यह है कि नेट इंटरनेट उतना आपको साधन नहीं मिलेगा। जो भी लोग गांव से बिलोंग करते हैं तो वो अच्छे से रिलेट कर पाएंगे कि हम क्या कहने जा, जा रहे हैं। तो गांव में अक्सर लोग वाईफाई भी अच्छे से कनेक्ट नहीं कर पाते हैं, इंटरनेट का उतना अच्छा से, अ, सर्वर काम नहीं करता है, जिसकी वजह से उनको काफ़ी प्रॉब्लम झेलना पड़ता है। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो गांव में ही रहते हैं, लेकिन एक जगह घर में न रहकर वो दूसरे जगह कहीं पर भाड़ा लेकर या रेंट देकर वो रहना पसंद करते हैं, क्योंकि जानते ही हैं घर में कुछ ना कुछ काम आ जाता है आपको, जैसे मिल में ले जाना है, गेहूं पिसाने, चावल पिसाने, तो ये सब सारा काम होने लगता है जो कि एग्रीकल्चर से जुड़ा हुआ है। जो लोग, वो लोग, जो लोग जिनके फादर या मदर, अ, किसान हैं, तो उन लोगों को एग्रीकल्चर का भी काम करना पड़ जाता है, तो जिसके वजह से उनको पढ़ाई में या जो भी उनका जो goal है वो उसमें अच्छे से कंसंट्रेशन या फोकस नहीं बना पाता है, जिसके वजह से वो, अ, जो भी लक्ष्य पाने में देरी कर देता है। तो ये सारी चीज़ें हैं। और सबसे बड़ी बात ये हो जाता है कि गांव में आपका जो सर्किल है, जो फ्रेंड है, उतना, उतना ज़्यादा हो जाता है, जिसकी वजह से उसी में आप घुल मिल कर रह जाते हैं और जिसके बा-, बाद आपका दिमाग खुलता नहीं। लेकिन कुछ सालों के बाद, समय गुजरने के बाद आपको एहसास होता है कि मैं ये चीज़ गलत कर रहा था, मैं अपने लाइफ पर अगर या करियर बनाने पर फोकस किया रहा था तो मैं सारे लोग से बेहतर हो पाता और अपना करियर को नया पायदान दे पाता। तो ये सारी चीज़ आपका, अ, चिंतन होने लगता है अपने समय को बर्बाद करने के बाद। तो ये वीडियो बनाने का मकसद यही है कि जो लोग जिनका एज बहुत कम है और जिन जो लोग सोचते हैं कि हमारा 20 से 30 साल के बीच का जो भी नॉलेज इन्फॉर्मेशन है वो मिल सके, एक्सपीरियंस मिल सके, तो ये हम अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग आपसे बात कर रहे हैं और आपको सिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि जो लोग और जो लोग बीस से ऊपर चल गए हैं, बीस साल के, के एज से ऊपर, तो वो लोग जो लोग जो चीज़ अनुभव किए हैं वो अनुभव आप लोगों को बता सके ताकि आप वही चीज़ आने वाले समय में गलती ना कर पाएँ, जिसकी वजह से यही चीज़ हम बताने की बार बार कोशिश कर रहे हैं। तो यही है कि साधन की कमी हो जाती है, जिसकी वजह से आप अच्छे से फोकस नहीं कर पाते हैं अपने पढ़ाई के प्रति, अपने goal के प्रति, जिसकी वजह से आपको लक्ष्य पाने में काफ़ी देर हो जाती है, जिसकी वजह से और बहुत ज़्यादा चीज़ें भी दिक्कत करती है। जब आप घर में रहते हैं तो इधर उधर की बातें आपके दिमाग में नॉक करती रहती है, जिसकी वजह से उसी चीज़ में आप उलझ जाते हैं और उससे बाहर नहीं निकल पाते हैं। और ये भी है, आलोचना आपके आसपास पड़ोसी बहुत ज़्यादा करते हैं, जिसकी वजह से आपका माइंड उतना डेवलप नहीं हो पाती है और उसी चीज़ में, उसी आलोचना की बातों में आप उलझ जाते हैं, जिसकी वजह से उस चीज़ से बाहर नहीं निकल पाते हैं। मैक्सिमम लोग यही चीज़ होते हैं और दिन प्रतिदिन गुजरते जाता है, और जिसकी वजह से आपको अंदरे अंदर घूट घूंट महसूस होने लगता है और हरासमेंट जैसा महसूस होने लगता है। क्योंकि जानते हैं एक पड़ोसी पढ़ लेगा तो दूसरा पड़ोसी नहीं पढ़ेगा, तो वो तो स्वाभाविक बात है, नेचर है, तो ये सब होती रहती है, आलोचना आपको हमेशा क्रिएट होती रहेगी। लेकिन बाहर बाहर में अगर रहते हैं तो आपको उतना चीज़ की टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि बाहर के लोग का ये बात होता है कि वो लोग खुद में ही इतना इन्वॉल्व रहते हैं कि बाकी लोग क्या कर रहे हैं उस पर ज़्यादा निर्भर नहीं करते हैं और वहीं से उन ज़्यादा मैक्सिमम लोग सफलता प्राप्त करते हैं। तो वहाँ बाहर रहते हैं तो आपके पास साधन भी बहुत ज़्यादा होती है, जब मन चाहें तब आप फूड भी ऑर्डर कर देते हैं। रात में अगर पढ़ाई करने का रूटीन है तो रात में अगर आप कोई फूड डिलीवरी ऐप से ऑर्डर करते हैं तो आपको रात में भी पहुंचा दिया जाता है। तो ये पहली बात है। दूसरा बात यह है कि आपके पास मैगजीन रहती है, आपके पास बाकी और स्टॉल की दुकानें लगी रहती है, स्टेशनरी की दुकानें लगी रहती है। जब आप मन चाहें तब आप अपने trending और अपडेट इन्फॉर्मेशन आप प्राप्त कर सकते हैं, करंट अफेयर्स प्राप्त कर सकते हैं, तो जिसकी वजह से आपका नॉलेज हमेशा अपडेट होते रहता है और जब भी मन चाहे तब आप न्यूज़पेपर मंगा सकते हैं, खरीद सकते हैं। तो ये सब सारी साधन हैं। इंटरनेट का लोचा नहीं रहता है, इंटरनेट जब मन चाहे आपको वाईफाई भी प्रोवाइड करवाया जाता है, आपके पास इंटरनेट की सुविधा अच्छी होती है, जब मन चाहे कोई भी सवाल का आंसर आप ढूंढ सकते हैं और पढ़ सकते हैं। ये सारी सुविधाएं आपको बाहर दिया जाता है। तो इसलिए गांव के लोग से ज़्यादा कंपेयर बाहर के लोग करते हैं, तो बाहर के लोग ज़्यादा सफलता प्राप्त करते हैं। बा, बा, बाकी लोग भी कहते होंगे कि गांव के लोग भी सफलता प्राप्त करते हैं, तो लेकिन गांव के लोग सफलता प्राप्त करते हैं, हम मानते हैं आपकी बातों से, लेकिन गांव के लोग बाहर रहकर पढ़ाई कर रहे हैं, हॉस्टल में समय बिताए हैं, कुछ अपने बचपन से ही निकाल दिया है, वो लोग हमेशा पढ़ाई में एकदम इन्वॉल्व रहे हैं, इसलिए वो लोग सफलता प्राप्त किए हैं, क्योंकि वो गांव से दूर रहकर हॉस्टल में रहकर पढ़ाई किया है। तो ये सच्चाई है, ये सच्चाई आपको जानने की आवश्यकता है। लोग भ्रम में रह जाते हैं, जिसकी वजह से मुझे इस वीडियो को बनाने में आप लोगों को ज्ञान देने में आवश्यकता रही है ताकि आप लोग इस तरह की गलती और इस तरह के भ्रम में ना रहें, आप इस भ्रम से बाहर निकलें। और बात यह है कि गरीब लोग हैं तो वो कैसे कर पाएँ। देखिए, ये एक्सक्यूज़ देना बंद कीजिए। आप गरीब भले हैं लेकिन आपके अंदर हाथ पैर सही सलामत है, आप कुछ भी कर सक-, सकते हैं। बाहर में रहिए, इधर उधर पार्ट टाइम कर लीजिए जॉब, और उसके, उसके एक साथ आप पढ़ाई करिए, ज़रूर आप सफलता प्राप्त कर पाएंगे। जो भी आपका लक्ष्य है, आपके अंदर दृढ़ संकल्प है, आप चाहते हैं कि हमको कैसे भी इस goal को अचीव करना है, तो आप ज़रूर सफलता प्राप्त करिएगा, लेकिन आपके अंदर दृढ़ संकल्प होना चाहिए। यही हम हमेशा आशा करते हैं कि आप एक्सक्यूज बंद करने, कर, करिए। सबसे बड़ी चीज़ यही होता है कि लोग प्लान बना लेते हैं, उसको एग्जीक्यूट नहीं कर पाते हैं। वो हमेशा अपने ऊपर एक्सक्यूज़ का बहाना बनाने बनाते रहते हैं, प्रोक्रेस्टिनेशन मतलब टालते रहते हैं अपने काम को, जिसकी वजह से उनको बाद में एहसास होता है, बहुत सारा समय बर्बाद हो जाता है, बहुत समय सारा समय ब-, दूर चला जाता है, तब उसको एहसास होता है काश उस समय हम मेहनत कर लिए होते, धीरे धीरे भी मेहनत करते रहते आगे तक, तो मेरे को और हमारे को सफलता पाने से कोई नहीं रोक सकता था। लेकिन जो लोग सफलता पाते हैं उन्होंने कोई डिस्ट्रैक्शन का सामना नहीं किया और बहुत कम ही डिस्ट्रैक्शन का सामना किया, और उसके वजह से वो अपने goal पर ज़्यादा फोकस रह पाएँ और अच्छा सफलता प्राप्त कर पाएँ। ऐसा भी नहीं है कि अलग-अलग माइंड क्रिएटिविटी है, लोग अलग एकदम उसका बच्चा पैदा हुआ उसी तरफ से एकदम माइंड डेवलप हो गया, ऐसा कुछ नहीं है। ये सब भ्रम है। वो हमेशा बताते हैं कि आप एवरेज छात्र भी अच्छे पोजीशन पे हैं आज के दौर में। सर्टिफिकेट कोई मायने नहीं रखता है, आपका स्कोर कितना आया कोई मायने नहीं रखता है। अच्छे अच्छे एग्जाम में आपका स्कोर ये देखकर नहीं आता है, आकलन किया जाता है, ये आपका भ्रम है। आप कैसा भी छात्र हो, लेकिन जिस तरह आप प्रैक्टिस कीजिएगा, जिस तरह आप मेहनत कीजिएगा, जिस तरह आपके अंदर क्षमता है उसका यूज करके आप सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ाई करते रहिएगा तो ज़रूर सफलता प्राप्त करिएगा, कोई आपको रोक नहीं सकता है। मैं हमेशा कहते रहा हूँ, आप भले ही गांव में रहें लेकिन गांव से बाहर आइए, बाहर का नज़ारा देखिए, तब पता चलेगा कि हमारा जो कंपैरिजन करने का है कितना ऊंच नीच है। उसको मेंटेन, उसको अलाइनमेंट को सही करने के लिए, उसके बराबर उससे आगे निकलने के लिए आपके अंदर आग जलेगी। आपको लगेगा कि हम बाहर में बेफालतू का खर्चा कर रहे हैं, <clears throat> बेफालतू का खर्चा कर रहे हैं, उससे हम कैसे निकले। मेरा माता-पिता हमेशा इतना पैसा मंथली वाइज भेज दे रहे हैं, उसका कैसा यूटिलाइज करें, अपन हम जो रह रहे हैं उसका यूटिलाइज कैसे कर रहे हैं, हम अपने पढ़ाई में कैसे फोकस रहे हैं, ताकि जो भी चीज़ के लिए जॉब पाने के लिए हम आए हैं तो जॉब लेकर रहेंगे जितना जल्दी हो सके।
सबसे बड़ी बात है कि आसपास का जो फ्रेंड सर्किल है उससे कम्पीट करना होता है, उससे कैसे आप आगे निकल पाते हैं यही मायने रखता है। और कैसे आप ये करते हैं, ये आपका माइंड, आपका जो डेडिकेशन है पढ़ाई करने का, जो कंटिन्यूटी है, उस पर आपको काम करने की ज़रूरत है। तभी आप शहर में रह कर ही आप सफलता का चरम सीमा पा सकते हैं। शहर में ये भी है कि लाइट की सुविधा बहुत ज़्यादा रहती है, आपको अंधेरा नहीं होगा, जिसकी वजह से आप अच्छे से पढ़ाई कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ों को आपको समझना है, इस भ्रम में न रहिए, ठीक है। तो गांव से बाहर निकलिए, बाहर का नज़ारा देखिए, तब आपको एहसास होगा कि हमको मेहनत करने की आवश्यकता है। तो अगर इस वीडियो को अच्छा लगा हो तो like subscribe जरूर कर दें और शेयर भी करें अपने फ्रेंड के साथ, ताकि ऐसे ही मोटिवेशनल वीडियो आपको मिलता रहे। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।